राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बोलिए कार्तिक के राधा दामोदर भगवान की जय। आप सभी को कार्तिक मास की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए आज हम कार्तिक मास की सभी कहानियां एक साथ सुनेंगे। कार्तिक स्नान करने वालों को इन कहानियों को जरूर सुनना चाहिए। इन कहानियों को सुनने से कार्तिक मास का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आइए सबसे पहले हम गणेश जी की कहानी सुनते हैं। बोलिए गणेश जी महाराज की जय। एक बार एक गांव में एक budhiya माई रहती थी। budhiya माई गणेश भगवान की परम भक्त थी। वह रोज गणेश जी की पूजा करती, रोज मिट्टी के गणेश जी बनाती और जब स्नान कराती तो गणेश जी गल जाते। तब एक बार उसकी झोपड़ी के सामने एक सेठ जी का मकान बन रहा था। budhiya माई सेठ जी के मकान के पास गई और मकान बनाने वाले कारीगरों से विनती करने लगी कि तुम लोग मुझे पत्थर के गणेश जी की मूर्ति बना कर के दे दो। लेकिन सभी कारीगरों ने इनकार कर दिया और कहा कि जितनी देर में हम तेरे लिए पत्थर के गणेश जी की मूर्ति गढ़ कर देंगे उतने में तो हम एक दीवार चुन देंगे। budhiya माई नाराज हो गई और बोली कि भगवान करे तुम्हारी दीवार टेढ़ी हो जाए। उसके बाद budhiya माई अपनी झोपड़ी पर आ गई। उधर कारीगरों ने पूरी दीवार चुन दी, लेकिन जैसे ही दीवार पूरी हुई कि वह टेढ़ी हो गई। यह देखकर कारीगरों को आश्चर्य हुआ। कारीगरों ने पुनः दीवार को ढहाकर दोबारा दीवार बनाने लगे, लेकिन जैसे ही दीवार पूरी हुई कि वह पुनः टेढ़ी हो गई। ऐसा कारीगरों ने पूरे दिन में तीन बार किया। तब उस दिन उस मकान का सेठ कारीगरों के पास काम देखने आया तो उन्होंने आते ही कहा कि आज तुमने कोई भी काम क्यों नहीं किया, आज तुमने एक दीवार भी नहीं बनाई। तब कारीगरों ने पूरी सच्चाई बता दी और कहा कि हमने दीवार तीन बार बनाई, लेकिन तीनों ही बार टेढ़ी हो गई थी। और साथ ही बताया कि आपके मकान के ठीक सामने एक budhiya माई की झोपड़ी है, वह हमारे पास आई थी और बोली कि मुझे पत्थर के गणेश जी की मूर्ति बना कर के दे दो। तब हमने उससे कहा था कि जब तक हम तेरे लिए पत्थर के गणेश जी गढ़ कर देंगे तब तक तो हम एक दीवार चुन लेंगे। तब उसने हमें शाप दिया कि राम करे तेरी दीवार टेढ़ी हो जाए। सेठ जी, हमें लगता है कि हमें उस budhiya का ही शाप लगा है। यह सुनकर सेठ जी का माथा ठनका। उन्होंने उसी समय मिस्त्री भेजकर budhiya माई को बुलाया और कहा कि अरे अम्मा, मैं तुझे सोने के गणेश जी की मूर्ति गढ़वा करके दूंगा, तू पहले हमारी दीवार को सीधी कर दे। तब budhiya माई यह सुनकर राजी हो गई और वह मन से दुआ देती हुई बोली कि भगवान करे तुम्हारी दीवार सीधी हो जाए। ऐसा कहते ही दीवार सीधी हो गई। उसी समय सेठ जी ने budhiya माई को सोने की मूर्ति गढ़वा करके दे दी। हे गणेश जी भगवान, जैसे आपने budhiya माई की सुनी वैसी सबकी सुनना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। अगर आप तारा भोजन व्रत करते हैं तो आपको tarabhojanvratkatha जरूर सुननी चाहिए, तभी व्रत का पूरा फल प्राप्त होता है। आइए अब हम tarabhojanvratkatha सुनते हैं।
एक बार एक नगर में एक राजा था। राजा की लड़की का नाम तारा था। जब से तारा ने होश संभाला तभी से वह कार्तिक मास में तारा भोजन व्रत करती थी। तब एक बार की बात है, कार्तिक मास का महीना आया। राजा की बेटी ने तारा भोजन व्रत रखा। तब एक दिन बेटी अपने पिता से बोली कि पिताजी, मैं नौ लाख तारे दान करना चाहती हूँ, इसलिए आप मेरे लिए नौ लाख चांदी के तारे बनवा कर दीजिए। तब राजा ने अपने नगर के सुनार को बुलवाया और कहा कि मेरी बेटी ने कार्तिक मास में तारा भोजन व्रत किया है, मेरी बेटी नौ लाख चांदी के तारे दान करना चाहती है, इसलिए तुम मुझे एक दिन में ही नौ लाख चांदी के तारे बनवा कर के देना। अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हें फांसी पर चढ़ा दूंगा। सुनार दुखी मन से घर आया और उदास होकर बैठ गया। उसकी पत्नी ने जब अपने पति को उदास देखा तो उदासी का कारण पूछा तो सुनार ने अपनी पत्नी को पूरी बात बता दी कि अगर मैंने एक दिन में राजा की बेटी को नौ लाख चांदी के तारे बना करके नहीं दिए तो वह मुझे फांसी पर चढ़ा देगा। सुनारन बड़ी ही समझदार थी। उसने अपने पति से कहा कि इसमें परेशानी क्या है, आप एक चांदी का पदड़ा लीजिए, उसकी कलियां काट दीजिए और चांदी के तारे बना करके राजा को दे दीजिए। तब सुनार ने ऐसा ही किया। इस तरह सुनार ने एक दिन में ही नौ लाख चांदी के तारे बना करके राजा को ले जाकर के दे दिया। तब राजा की लड़की ने कार्तिक मास में नौ लाख चांदी के तारे दान में किए। इससे भगवान का सिंहासन डोल पड़ा। तब भगवान ने अपने दूतों से कहा कि दूतों जाओ, मृत्युलोक में देख कर के आओ कि कौन ऐसा है जो नेम धर्म कर रहा है और दान कर रहा है, उसे ढूंढ कर के पता लगाओ। तब दूतों ने तीन कूट देखा तो कोई दिखाई नहीं दिया। चौथे कूट में देखा तो राजा की लड़की तारा भोजन व्रत कर रही थी। दूतों ने जाकर भगवान को पूरी सच्चाई बताई। भगवान ने कहा कि उसकी जगह मृत्युलोक में नहीं बल्कि बैकुंठ में है, तुम उसे लेकर बैकुंठ में आओ। तब भगवान के दूत विमान लेकर राजा के महल में पहुंचे और राजा की बेटी से बोले कि तुम्हें भगवान ने बैकुंठ में बुलाया है। तो राजा की बेटी बोली कि मैं अकेली कैसे चलूं, मैं अपने जन्म देने वाले माता पिता को लेकर के चलूंगी, अड़ोसी पड़ोसी को, पूरी प्रजा को लेकर के चलूंगी, उस सुनार को लेकर के चलूंगी जिसने मेरे लिए एक दिन में नौ लाख चांदी के तारे बनवा कर के दिए, उस धोबन को लेकर के चलूंगी जिसने कार्तिक मास में मेरे कपड़े धोए, उस रसोइये को लेकर के चलूंगी जिसने कार्तिक मास में मुझे स्वादिष्ट भोजन बना कर के खिलाया, उस कुमारन को लेके चलूंगी जिसने कार्तिक मास में मुझे ठंडा ठंडा मीठा पानी पिलाया, उस मालन को लेकर चलूंगी जिसने मुझे कार्तिक मास में पूजा के लिए सुंदर सुंदर फूल ला कर के दिया। राजा की बेटी की बात सुनकर देवदूत पुनः भगवान के पास गए और बोले कि हे महाराज, वह राजा की लड़की तो अपने साथ सभी को लेकर वैकुंठ में आना चाहती है। तब भगवान ने देवदूतों से कहा कि तुम एक बड़ा सा विमान लेकर के जाओ, राजा की बेटी जिसे भी अपने साथ लाना चाहे उसे लेकर के आओ।
उसके बाद राजा की बेटी सभी को लेकर विमान में बैठ गई। जब विमान स्वर्ग की ओर जाने लगा तो आधे रास्ते में पहुंचते ही राजकुमारी को अभिमान आ गया। राजकुमारी मनी मन सोचने लगी कि मैंने कार्तिक स्नान किया और कार्तिक मास में नौ लाख चांदी के तारे दान करे। मेरे व्रत के प्रताप से इन सबको भी स्वर्ग का वास मिल रहा है। अगर मैं कार्तिक स्नान नहीं करती, नौ लाख चांदी के तारे दान नहीं करती तो इन्हें स्वर्ग का सुख कहाँ से मिलता। राजकुमारी के मन में अभिमान आते ही देवदूतों ने उसे विमान से नीचे उतार दिया। राजकुमारी ने देवदूतों से पूछा कि तुमने मुझे नीचे क्यों उतार दिया? देवदूतों ने कहा कि तुम्हें कार्तिक मास का स्नान करने का अभिमान आ गया था, इसीलिए हमने तुझे नीचे उतारा है। उसके बाद देवदूत विमान लेकर बैकुंठ में पहुंचे। तब भगवान ने देवदूतों से पूछा कि इन सब में से तारा भोजन व्रत किसने किया था? देवदूत बोले कि भगवान, उस लड़की को तो अभिमान आ गया था जिससे हमारा यह विमान लड़खड़ाने लगा था, इसलिए हमने उस लड़की को तो पुनः धरती पर ही उतार दिया। तब भगवान ने कहा कि नहीं, तुम जाओ और उसे लेकर के आओ। देवदूत पुनः मृत्युलोक में से राजा की लड़की को लेकर बैकुंठ में पहुंचे। तब भगवान ने राजकुमारी से कहा तब भगवान ने राजकुमारी से कहा कि तुम्हें तुम्हारे व्रत का अभिमान हो गया था, अब तुम्हें बैकुंठ का वास एक ही शर्त पर मिल सकता है, अगर तुम सात बार क्षमा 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 बोलो तभी तुम्हें बैकुंठ का वास मिलेगा। तब राजकुमारी ने सात बार क्षमा करो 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 बोला, तब उसे बैकुंठ का वास मिला। राजकुमारी को भी अपनी गलती का एहसास हो गया। तब उसने नाक रगड़ के हाथ जोड़कर सात बार भगवान से अपनी गलती की क्षमा मांगी। इसके बाद ही उसे बैकुंठ का वास मिला। बोलिए विष्णु भगवान की जय। हे विष्णु भगवान, जैसे राजा की बेटी को कार्तिक मास में तारा भोजन करने और नौ लाख चांदी के तारे दान करने पर बैकुंठ का वास मिला, वैसा हम सबको भी मिले। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। कार्तिक मास में सबसे ज्यादा सुनी जाने वाली budhiya माई और भगवान कृष्ण की khichadi के कटोरे वाली कहानी अगर नहीं सुनी जाए तो कार्तिक स्नान का पूरा फल प्राप्त नहीं होता। आइए अब हम कार्तिक मास में भगवान कृष्ण और budhiya की khichadi वाली कहानी को सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक budhiya माई रहती थी। वह हर साल कार्तिक मास का स्नान और व्रत किया करती थी। उसके व्रत खोलते समय सम भगवान कृष्ण आते और उसे एक कटोरा khichadi का भर कर देकर जाते थे। budhiya के पड़ोस में एक महिला रहती थी। वह हर रोज यह देखती थी कि इस budhiya को कोई khichadi देकर जाता है, न तो इसके कोई बेटा बहू है, नहीं कोई दोहिता दोहिती, नहीं कोई पोता पोती, फिर भी इसे रोज खाने को khichadi मिल जाती है। न मालूम कौन इसे khichadi का कटोरा देकर जाता है। तब एक दिन कार्तिक महीने का समय था। कार्तिक मास में budhiya माई पुष्कर स्नान करने चली गई। पीछे से कृष्ण भगवान khichadi का कटोरा उसकी झोपड़ी पर रखकर चले गए। उसी समय पड़ोसन budhiya की झोपड़ी पर आई और उसने khichadi के कटोरे को रखा हुआ देखा और देखा कि budhiya माई भी घर पर नहीं है, तो उसने budhiya माई के खिचड़ी के कटोरे को उठाया और budhiya की झोपड़ी के पिछवाड़े फेंक कर चली गई। शाम को budhiya माई गंगा स्नान करके अपनी झोपड़ी पर आई। जब उसे खिचड़ी का कटोरा नहीं मिला तो उस दिन वह भूखी ही सो गई। पूरे समय वह एक ही बात कहने लगी कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा कटोरा। उधर पड़ोसन ने जहाँ खिचड़ी फेंकी थी वहाँ एक पौधा उगाया, उसमें दो सुंदर फूल उगाए। एक दिन की बात है, उस नगर का राजा budhiya की झोपड़ी के सामने से गुजरा तो उसने उन दो फूलों को देखा। वे फूल राजा को पसंद आ गए। राजा ने उन फूलों को पहरेदारों से तोड़कर मंगवा लिए। राजा ने उन फूलों को लाकर महल में अपनी रानी को दे दिया। रानी ने उन फूलों को सूंघा। फूलों को सूंघने मात्र से ही रानी को गर्भ ठहर गया और नवे महीने में रानी को दो जुड़वा पुत्र पैदा हुए। जब बच्चे थोड़े बड़े हुए तो राजा रानी को पता चला कि उनके बच्चे न बोल सकते हैं न सुन सकते हैं। राजा रानी ने अपने बच्चों का बहुत इलाज करवाया, लेकिन सब निष्फल रहा। कुछ समय के बाद जब बच्चे थोड़े बड़े हुए तब एक दिन राजा अपने दोनों पुत्रों को लेकर शिकार पर गया। जब वे रथ में बैठकर budhiya की झोपड़ी के सामने से गुजरे तो दोनों राजकुमार रथ से नीचे उतर गए और budhiya की झोपड़ी पर चले गए। उस समय budhiya एक ही बात की रट लगाए हुए थी। वह कह रही थी कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा कटोरा। यह बात दोनों राजकुमारों ने सुन ली। वे budhiya से बोले कि budhiya माई, हम ही तेरी खिचड़ी हैं, हम ही तेरा बेला है। अब रोज ऐसा ही होने लगा। राजकुमार रोज budhiya की झोपड़ी पर जाने लगे और उससे बातें करने लगे। एक दिन पहरेदार ने देख लिया। पहरेदार ने जाकर राजा रानी को पूरी सच्चाई बताई। राजा रानी को महान आश्चर्य हुआ। वे सोच में पड़ गए कि हमारे पुत्र तो न बोल सकते हैं न सुन सकते हैं, फिर वे budhiya माई से क्या बातें करते हैं। राजा ने उसी समय budhiya माई को महल में बुलवाया और उससे पूछा कि अरे budhiya माई, सच सच बताना, तू कोई जादूगरनी है या टोने टोटके जानती है? हमारे दोनों राजकुमार तो जन्म से ही गूंगे और बहरे हैं, फिर वे तुझसे क्या बातें करते हैं? budhiya माई बोली कि हे महाराज, न तो मैं जादूगरनी हूँ न ही टोने टोटके जानती हूँ। मैं तो सिर्फ इतना जानती हूँ कि मैं हर साल कार्तिक मास का स्नान और व्रत करती थी। खुद कृष्ण भगवान खिचड़ी का कटोरा मेरी झोपड़ी पर रख कर जाते थे। एक दिन मैं गंगा स्नान करने गई। जब शाम को वापस लौटी तो मुझे खिचड़ी का कटोरा नहीं मिला। उस दिन मैं भूखी ही सो गई। इसलिए मैं सबसे पूछती रहती हूँ कि कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गई मेरा कटोरा। तब एक दिन आपके दोनों राजकुमारों ने सुन लिया। तब आपके दोनों राजकुमारों ने मुझसे कहा कि हम ही तेरी खिचड़ी हैं, हम ही तेरा बेला है। साथ ही इन्होंने कहा कि तुम्हारी खिचड़ी के कटोरे को तुम्हारी पड़ोसन ने तुम्हारी झोपड़ी के पीछे फेंक दिया था। उसमें एक पौधा उगाया और उस पौधे में दो फूल उगाए। उन दो फूलों को इस नगर का राजा तोड़ करके ले गया और रानी को ले जाकर के दे दिया। रानी के उन फूलों को सूंघने मात्र से ही हम दो पुत्र पैदा हुए। भगवान ने हमें तुम्हारे लिए ही भेजा है। पूरी बात सुनने के बाद राजा रानी ने budhiya को महल में ही रख लिया और राजमाता का दर्जा दिया।
हे कार्तिक के राधा दामोदर भगवान, जैसे आपने budhiya की लाज रखी वैसी सबकी रखना। कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। आइए अब हम कार्तिक मास की एक की पांच, अर्थात अगर आपने कार्तिक मास में इस कहानी को सुन लिया तो आपको पांच कहानी सुनने जितना फल प्राप्त होगा। आइए अब हम कार्तिक मास में सुनी जाने वाली एक की पांच फल देने वाली कथा को सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक ब्राह्मण दंपति रहते थे। वे रोज सात कोस दूर गंगा जमुना स्नान करने जाते। रोज इतनी दूर जाना वापस आना, इससे ब्राह्मणी बहुत थक जाती थी। एक दिन ब्राह्मणी अपने पति से बोली कि हे स्वामी, अगर हमारे बेटा होता तो बहू होती, और बहू होती तो घर का सारा कामकाज करके रखती। जब हम शाम को गंगा जमुना स्नान करके घर आते तो हमें खाना बना हुआ मिलता, कपड़े धुले हुए मिलते, घर का सारा काम करा हुआ मिलता। तो ब्राह्मण अपनी पत्नी से बोला कि भगवान, हमारे बेटा ही नहीं तो बहू कहाँ से आएगी। यह सुनकर ब्राह्मणी उदास हो गई। अपनी पत्नी को उदास देखकर ब्राह्मण अपनी पत्नी से बोला कि अरे भगवान, तूने भली कही, मैं कल ही तेरे लिए बहू लाकर दूंगा। दूसरे दिन ब्राह्मण ने अपनी पत्नी से कहा कि तू मुझे चार रोटी जितना आटा एक पोटली में बांध करके दे दे और उसमें पांच सोने की अशर्फियां रख दे। ब्राह्मणी ने ऐसा ही किया। आटे की पोटली लेकर ब्राह्मण दूसरे गांव लड़की देखने के लिए पहुंच गया। चलते चलते वह एक अन्य गांव की चौपाल पर पहुंचा। उधर चौपाल पर गांव की बहुत सी छोटी छोटी लड़कियां रेत में घर बनाकर खेल रही थी। उनमें से एक लड़की ऐसी थी जो रेत का घर बनाती लेकिन तोड़ती नहीं थी। जब अन्य लड़कियां उसके रेत के घर को तोड़ने लगती तो वह कहती कि मुझे घर तोड़ना नहीं है, बनाना है। उस लड़की के मुंह से यह बात सुनकर ब्राह्मण को अच्छा लगा। वह मन ही मन सोचने लगा कि यही लड़की मेरे बेटे की बहू बनने के लायक है। जब शाम को सभी लड़कियां खेलकर अपने अपने घर जाने लगी तो ब्राह्मण उस लड़की के पीछे पीछे चलने लगा। तब रास्ते में ब्राह्मण उस लड़की से बातें करने लगा और कहने लगा कि बेटी, तुम्हारे घर में कौन कौन है? तो वह लड़की बोली कि बाबा, मैं और मेरे माता पिता। बातें करते करते ही उस लड़की का घर आ गया। ब्राह्मण उस लड़की के घर के चबूतरे पर बैठ गया। तभी उस लड़की के माता पिता घर के बाहर आए। ब्राह्मण को बैठा हुआ देख करके उसे पूछा कि आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं? ब्राह्मण ने लड़की के माता पिता से कहा कि मैं पड़ोस गांव से आया हूँ, मेरा नाम सोमदत्त शर्मा है। मैं अपने बेटे के लिए इस गांव में एक सुंदर सुसंस्कृत लड़की देखने आया था। कार्तिक का महीना चल रहा है, मैंने कार्तिक मास का स्नान और व्रत किया है। तो लड़की के माता पिता ने कहा कि अतिथि तो देवता के समान होते हैं, आप हमारे घर के भीतर चलिए, हमारे साथ भोजन करिए। तो ब्राह्मण ने कहा कि मैं कार्तिक मास के व्रत कर रहा हूँ, मैंने कार्तिक मास में स्नान और व्रत किया है, मैं किसी दूसरे के यहाँ का भोजन नहीं कर सकता।
मैंने यह नियम ले रखा है, अगर आप मेरे आटे को छान करके मेरे आटे से चार रोटी बना करके दे देंगी तो मैं भोजन कर लूंगा। तब लड़की के माता पिता ने हामी भर दी। ब्राह्मण ने अपने आटे की पोटली लड़की की माँ को पकड़ा दी। लड़की की माँ जैसे ही आटा छानने लगी तो उसमें से पांच सोने की अशर्फियां निकली। लड़की की माँ के मन में धन का लालच आ गया। वह मनी मन सोचने लगी, जिसके आटे में सोने की अशर्फियां हैं वह कितना धनवान होगा। भोजन बनने भोजन बनाने के बाद लड़की के माता पिता ने ब्राह्मण को भोजन परोस दिया। भोजन करते करते ही लड़की की माँ ने ब्राह्मण से कहा कि हे यजमान, मैं भी अपनी लड़की का विवाह करना चाहती हूँ। अगर आपको मेरी लड़की पसंद है तो क्या आप अपने बेटे का विवाह मेरी लड़की से करना पसंद करेंगे? ब्राह्मण को और क्या चाहिए था। ब्राह्मण ने झट से हामी भर दी। अभी ब्राह्मण लड़की के माता पिता से बोला कि मेरा बेटा तो काशी पढ़ने गया हुआ है, अगर आप कहें तो खंडिया की तलवार से आप अपनी लड़की का विवाह करा सकती हैं। अगर आप ऐसा करेंगी तो मैं विवाह कराने को तैयार हूँ। लड़की के माता पिता राजी हो गए। फिर खांडिया की तलवार से लड़की के फेरे पटकवा दिए। लड़की के माता पिता ने बहुत सा धन देकर अपनी बेटी को विदा कर दिया। ब्राह्मण बहू लेकर घर आया और दरवाजा खटखटाते हुए बोला कि भगवान दरवाजा खोल, देख मैं तेरे लिए बहू लेकर आया हूँ। भीतर से ही ब्राह्मणी बोली कि अब तक तो अड़ोसी पड़ोसी नाते रिश्तेदार देवरानी जिठानी ही ताने देते थे, आज तो आपने भी मुझे ताना दे दिया। फिर से ब्राह्मण बोला कि अरे भगवान, मैं झूठ नहीं बोल रहा, तू दरवाजा खोलकर तो देख। जैसे ही ब्राह्मणी ने दरवाजा खोल कर के देखा तो सामने बहू को पाया। यह देखकर उसे बहुत खुशी हुई। वह जल्दी से आरती की थाली लेकर आई, बहू की आरती करी और उसे घर के भीतर लिया। अब ब्राह्मण ब्राह्मण रोज की तरह गंगा जमुना स्नान करने के लिए जाने लगे। पीछे से उनकी बहू घर का सारा कामकाज करके रखती, सास ससुर के लिए खाना बना करके रखती, कपड़ों को धोकर सुखाकर रखती और रात्रि में अपनी सास के पैर दबाती। इस तरह समय बीतने लगा। सास ने अपनी बहू को सीख दे रखी थी कि बहू चूल्हे की आग और परिंडे का पानी खत्म मत होने देना। तब एक दिन चूल्हे की आग बुझ गई। बहू भागी भागी पड़ोस में से चूल्हे की आग मांगने गई और बोली कि बहन जल्दी से चूल्हे की आग दे दो, मेरे सास ससुर आते होंगे, मुझे उनके लिए भोजन बनाना है। पड़ोसन बोली कि अरे खांड्या की बहू, इतनी भी क्या जल्दी है, तेरे सास ससुर के तो कोई बेटा बेटा नहीं है, हमने तो आज तक नहीं देखा, क्या तूने देखा है? तो बहू बोली कि मेरे सास ससुर कहते हैं मेरे पति काशी बनारस पढ़ने गए हैं। पड़ोसन ने कहा कि अरे वे तो तुझे झूठ बोल कर के लाए हैं, इनके कोई बेटा बेटा नहीं है। अब बहू पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई। बहू कहने लगी कि बहन अब तुम ही बताओ मुझे क्या करना चाहिए। पड़ोसन बोली कि जब तेरे सास ससुर आए तो उन्हें जली भुनी रोटी परोस देना, आलूनी दाल बना देना, खीर की चम्मच दाल में और दाल की चम्मच खीर में डाल देना। बहू पड़ोसन की सीख में आ गई। उसने पड़ोसन के बताए अनुसार ही किया। शाम को सास ससुर जब घर आए तो दूर से उन्हें घर में अंधेरा दिखाई दिया तो उन्हें कुछ शक हुआ।
सास ससुर घर आए तो बहू ने आदर सत्कार नहीं किया, न तो घर में झाड़ू पोछा लगा हुआ था, न ही कपड़े धुले हुए थे। बहू ने सास ससुर को भोजन परोस दिया। भोजन करते समय सास बहू से बोली कि बहू, आज तो रोटियां जली हुई है और दाल में नमक भी नहीं है। बहू अपनी सास से बोली कि सासू माँ, एक दिन अगर जली रोटी खा लोगे, अलूनी दाल खा लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप लोगों ने तो मुझे खांडिया की बहू बना करके मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। बहू की बात सुनकर सास ससुर समझ गए कि बहू तो पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई। उसके बाद बहू पुनः पड़ोसन के पास गई और पूछने लगी कि बहन, अब आगे क्या करना है। पड़ोसन बोली कि जब सुबह तेरे सास ससुर गंगा जमुना जाने लगे तो उनसे तू सातों कोठों की चाबी मांग लेना। दूसरे दिन सास ससुर गंगा जमुना जाने लगे तो बहू दरवाजे पर खड़ी हो गई और बोली कि मुझे सातों कोठों की चाबी दो। सास ने चाबी देने से इनकार किया तो ससुर जो बड़े ही समझदार थे, उन्होंने अपनी पत्नी से कहा कि भगवान, इसे सातों कोठों की चाबी दे दो, आज नहीं तो कल चाबी हम इसे ही देंगे, हमारा और कौन है। जो चीज हम मरने के बाद इसे देते, क्यों न हम जीते जी ही दे दें। तो सास मान गई। सास ने सातों कोठों की चाबी अपनी बहू को दे दी। सास ससुर के जाने के बाद बहू ने एक एक कोठा खोल करके देखा तो किसी में अन्न भरा था, किसी में धन भरा हुआ था, किसी में बर्तन भरे हुए थे तो किसी में रजाई गद्दे भरे हुए थे। उसके बाद बहू ने सातवां कोठा खोल करके देखा तो उसमें महादेव, पार्वती जी, गणेश जी, लक्ष्मी जी, विष्णु भगवान, पीपल पथवारी, कार्तिक के राधा दामोदर, तुलसी जी का बिरला, गंगा जमुना बह रही थी। तैतीस कोटि देवी देवता विराजमान थे। पीपल के पेड़ के नीचे चंदन की चौकी पर एक लड़का बैठा तुलसी की माला जप रहा था। तब बहू ने उस लड़के से पूछा कि तुम कौन हो? लड़का बोला, मैं तेरा पति। बहू बोली कि आप बाहर चलिए, आपके माता पिता देखेंगे तो बहुत खुश होंगे। लड़के ने कहा कि जब मेरे माता पिता मुझे खुद लेने आएंगे तभी मैं बाहर आऊंगा, अब तू दरवाजा बंद कर दे और बाहर चली जा। यह सुनकर बहू बहुत खुश हुई। उसने सातों कोठों के ताले लगा दिए। उस दिन उसने सोलह श्रृंगार करे और सुंदर सुंदर कपड़े पहने, सास ससुर के लिए स्वादिष्ट व्यंजन बनाए और अपने सास ससुर के आने का इंतजार करने लगी। सास ससुर शाम को आए तो उन्हें घर में दीपक जलता हुआ दिखाई दिया। सास ससुर घर आए तो बहू ने उनका खूब आदर सत्कार किया। घर में झाड़ू पोछा हुआ दिखाई दिया, कपड़े धुले हुए दिखाई दिए। बहू ने सासू के पैर दबाए और उन्हें छप्पन तरह के व्यंजन परोसे। यह देख कर सास ससुर मन ही मन सोचने लगे कि बहू तो सातों कोटों की चाबी लेकर खुश हो गई, अब हमें और क्या चाहिए। चलो कोई बात नहीं, सातों कोटों की चाबी देने से अगर बहू राजी है तो हमें और क्या चाहिए। इस तरह पूरी रात्रि बीत गई। दूसरे दिन सुबह सास ससुर पुनः गंगा जमुना स्नान करने के लिए जाने लगे तो बहू अपने सास ससुर से बोली कि माँ बाबूजी, आप बारह कोस दूर गंगा जमुना का स्नान करने जाते हो, जबकि हमारे घर में ही गंगा जमुना बह रही है। यह सुनकर सास बोली कि बहू, हमारे घर में कहाँ से गंगा जमुना बह रही है। तब बहू अपने सास ससुर को लेकर सातवें कोठे में पहुंची। कोठा खोल करके अपने सास ससुर को दिखाया तो उसमें गणेश जी, लक्ष्मी जी, महादेव, पार्वती जी, पीपल पतवारी माता लहरा रही थी। तुलसी जी का बिरला हरा भरा हो रहा था। कार्तिक के राधा दामोदर भगवान थे।
गंगा जमुना बह रही थी, तैतीस कोटि देवी देवता विराजमान थे। पीपल के पेड़ के नीचे तिलक लगाए चंदन की चौकी पर एक लड़का तुलसी की माला का जाप कर रहा था। ब्राह्मणी ने लड़के से पूछा कि तू कौन है? लड़के ने कहा कि माँ मैं तेरा बेटा हूँ। ब्राह्मणी बोली कि तू कहाँ से आया? लड़के ने कहा मुझे तो कार्तिक के राधा दामोदर भगवान ने आपके लिए भेजा है। ब्राह्मणी बोली कि बेटा ये दुनिया कैसे जानेगी, कैसा जानेगा मेरा घर का धनी, कैसे जानेंगे ये देवरानी जिठानी, क्या जानेंगे अगल बगल के अड़ोसी पड़ोसी गांव वाले, बेटा यह दुनिया तो मुझे ताने देगी। तब एक विद्वान पंडित जी से सलाह करके पूछा गया तो पंडित जी ने कहा कि एक तरफ तेरे बेटा बहू को खड़ा करो, एक तरफ तू खड़ी हो जा, तुझे चाम की अंगिया पहनाई जाएगी। अगर चाम की अंगिया फटकर तेरे आंचल से दूध की धार तेरे बेटे के ढाडी मूछ पर जाकर के गिरे और पवन पानी से तेरे बेटे का गठबंधन जुड़ा तो माना जाएगा यही तेरा बेटा है। पूरे गांव को एकत्र किया गया, अड़ोसी पड़ोसी नाते रिश्तेदार देवरानी जिठानी को बुलाया गया। एक तरफ budhiya माई को चाम की अंगिया पहना करके खड़ा किया गया, दूसरी तरफ बेटा बहू को खड़ा किया गया। सूर्य नारायण भगवान की किरणें जब budhiya माई के आंचल पर गिरी तो चाम की अंगिया फट गई, उसमें से दूध की धारा बेटे के ढाडी मूछ पर जाकर के गिरी और पवन पानी से बेटा बहू का गठबंधन जुड़ गया। वहां खड़े सभी लोगों ने यह दृश्य देखा। सभी ने कहा कि यह budhiya का ही बेटा है। ब्राह्मण ब्राह्मणी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। हे कार्तिक के राय दामोदर भगवान, जैसे आपने ब्राह्मणी को कार्तिक मास में पीपल पतवारी सींचने, गंगा स्नान करने का फल दिया, उसे बेटा बहू का सुख दिया, वैसे सबको देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। gangajamunakikahnai। एक बार गंगा और जमुना दो बहनें थीं। दोनों बहनें एक साहूकार के खेत से जा रही थी। तभी जमुना ने जो कि तेरे बालियां तोड़कर खा ली। तब गंगा बोली कि अरे बहन जमुना, तेरे तो ग्रहण लग गया, यह तो चोरी है। तब जमुना बोली कि बहन, अब मैं इस ग्रहण से कैसे छूट पाऊंगी? तो गंगा ने कहा कि बहन, बारह बरस तक तुझे इस साहूकार के यहाँ नौकरी करनी पड़ेगी, तभी तेरा ग्रहण छूटेगा। उसके बाद में जमुना ने एक साधारण स्त्री का रूप धरा और साहूकार के यहाँ काम मांगने पहुंच गई। साहूकार को भी काम वाली की जरूरत थी तो उन्होंने उसे काम पर रख लिया। लेकिन जमुना बोली कि हे साहूकार, मैं तेरे यहाँ काम तो करूंगी, परंतु चार काम नहीं करूंगी। एक तो झूठे बर्तन नहीं मांजूंगी, झाड़ू नहीं लगाऊंगी, बिस्तर नहीं बिछाऊंगी और दिया नहीं जलाऊंगी। साहूकार ने कहा, चलो कोई बात नहीं, इन चारों को छोड़कर घर के अन्य काम कर देना। इस तरह जमुना साहूकार के यहाँ काम करने लगी। बारह बरस के बाद कुंभ का मेला आया। साहूकार दंपति कुंभ के मेले में जाने लगे। तब जमुना ने उनको एक सोने का टका दिया और कहा कि हे साहूकार, वहां मेरी बहन गंगा है, यह सोने का टका उसे दे देना और उससे पूछना कि तेरी बहन जमुना का पाप दोष छूटा या नहीं। उसके बाद साहूकार दंपति सोने का टका लेकर कुंभ मेले में चले गए। वहां दर्शन आदि करके गंगा में स्नान किया। तभी उन्हें याद आया कि जमुना ने एक सोने का टका गंगा को देने के लिए कहा था। साहूकार जैसे ही सोने का टका गंगा नदी में डालने को हुआ कि तभी गंगा नदी में से दो हाथ बाहर निकले और उन हाथों ने साहूकार से सोने का टका ले लिया। यह देखकर साहूकार दंपति आश्चर्य में पड़ गए। तभी वहां आकाशवाणी हुई। आकाशवाणी ने कहा कि हे साहूकार, तू मेरी बहन जमुना से कहना कि उसके बारह बरस पूर्ण हो गए हैं, उसका पाप दोष भी छूट गया है। यह सुनकर साहूकार दंपति और भी आश्चर्य में पड़ गए कि तभी वहां जमुना की सहस्त्र धारा फूट पड़ी। साहूकार दंपति का सिर चकराने लगा। वे मनी मन सोचने लगे कि हमने जमुना मैया से घर के सारे छोटे बड़े काम करवाए, हमारे ऊपर तो पाप दोष चढ़ गया है। यही सोचकर वे वापस घर आए। घर आकर वे पूरे समय दुखी रहने लगे। उनका खाना पीना अन्न जल सब छूट गया। तब जमुना अपनी बहन गंगा से मिली। गंगा ने अपनी बहन जमुना से कहा कि बहन, तू आने से पहले साहूकार दंपति को अपने बारे में बताकर आई थी या नहीं? जमुना ने कहा कि नहीं बहन, मैं उन्हें कुछ बताकर के नहीं आई। गंगा बोली कि बहन, तू वापस जा और साहूकार दंपति को अपनी पूरी सच्चाई बताकर के आ। उसी रात्रि को जमुना साहूकार के स्वप्न में गई और बोली कि हे साहूकार, तू क्यों दुखी बैठा है? क्यों तूने अन्न जल का त्याग कर दिया? तब साहूकार ने नींद में ही कहा कि हे जमुना मैया, मैंने अपने घर के छोटे बड़े सभी काम आपसे करवाए, मेरे ऊपर तो पाप दोष चढ़ गया है, अब मैं इस पाप दोष से कैसे छूटूंगा? तब जमुना ने कहा कि हे साहूकार, तुझे कोई पाप नहीं लगा, क्योंकि एक बार मैं और मेरी बहन गंगा तेरे खेत से निकल रहे थे, तब मैंने तेरे गेहूं के तेरह दाने तोड़कर खा लिए थे। मैं तो अपना पाप उतारने के लिए तेरे यहाँ नौकरी करने आई थी, तुझे कोई पाप दोष नहीं लगेगा। उसके बाद स्वप्न में ही जमुना मैया ने साहूकार से कहा कि हे साहूकार, मैं तुझे धनवान, पुत्रवान और लक्ष्मीवान होने का आशीर्वाद देती हूँ। ऐसा कहकर जमुना मैया अदृश्य हो गई। उसके कुछ समय के बाद ही साहूकारनी को गर्भ ठहर गया और उसे दो जुड़वा पुत्र पैदा हुए। साहूकार का व्यापार दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने लगा। इस तरह साहूकार दंपति धनवान, पुत्रवान और लक्ष्मीवान हुए। iiliorghunkikahani. एक गांव में कुछ औरतें बैठकर गेहूं साफ कर रही थी।
क्योंकि गेहूं में ईली और घुन पड़ गए थे। तब एक औरत बोली कि कार्तिक का महीना लगने वाला है, इस बार हमें कार्तिक स्नान और व्रत करना चाहिए। तब सभी औरतें पूछने लगी कि कार्तिक स्नान करने से क्या फल मिलता है। तो पहली औरत बोली कि कार्तिक स्नान करने से अगला जन्म भी मनुष्य योनि का ही प्राप्त होता है। उनकी बातें गेहूं में पड़ी ईली और घुन सुन रहे थे। तो ईली ने घुन से कहा कि इस बार हमें भी कार्तिक स्नान करना चाहिए ताकि अगला जन्म हमें भी मनुष्य योनि का ही मिले। तब घुन ने कहा कि तू ही कर ले, मुझसे भूख बर्दाश्त नहीं होती, मैं तो बाजरे के सिट्टे खाऊंगा और ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। तब ईली ने उन्हीं औरतों में से एक औरत के चूड़े पर बैठकर कार्तिक स्नान कर लिया, लेकिन घुन ने नहीं किया। इस तरह समय बीतने लगा। जब काल की घड़ी आई तो ईली और घुन दोनों मर गए। कार्तिक स्नान करने के फल से ईली को अगला जन्म मनुष्य का मिला। वह राजा के यहाँ बेटी रूप में पैदा हुई और घुन उसी राजा के गधे रूप में पहुंच गया। राजकुमारी जब थोड़ी बड़ी हुई तो उसे अपने पूर्व जन्म की सभी बातें याद आ गई। वह गधे के साथ खेलती और बातें करती। इस तरह समय बीतने लगा। जब राजकुमारी विवाह लायक हुई तो राजा ने अपने बेटी का विवाह एक बहुत ऊंचे घराने के राजा के बेटे से धूमधाम से करवा दिया। राजा रानी ने अपनी राजकुमारी बेटी को खूब सारा दहेज दिया, जिसमें हाथी, घोड़े, ऊंट, दास दासियां, हीरे मोती, सोने चांदी के जड़ाऊ जेवरात, रेशमी कीमती वस्त्र दिए। उसके बाद राजा रानी ने अपनी प्यारी बेटी से पूछा कि हे बेटी, हमने तुम्हें दहेज में सभी चीजें दी हैं, इसके अलावा तुम्हें और कुछ चाहिए तो बताओ। तो बेटी बोली, पिताजी आप मुझे यह गधा भी दे दो। तो राजा ने नौकरों से कहकर दहेज के लवाजमे के साथ गधा भी कर दिया। अब गधा बारातियों के साथ फुदक फुदक कर जाने लगा। ससुराल पहुंचने के बाद राजकुमारी ने अपने महल के नीचे ही गधे को रस्सी से बंधवा दिया। अब राजकुमारी अपने कमरे में से बाहर आते जाते दोनों समय गधे से बातें करने लगी। तब राजकुमारी की देवरानी, जिठानी और नंदों ने देख लिया तो उन्होंने राजकुमार के कान भर दिए कि आपकी पत्नी तो जानवरों से बातें करती है। राजकुमार ने कहा कि मैं कानों सुनी पर यकीन नहीं करता, जब मैं अपनी आंखों से खुद देखूंगा तभी यकीन करूंगा।
दूसरे दिन राजकुमार ने छुपकर राजकुमारी को गधे से बातें करते हुए देख लिया तो उसने अपनी पत्नी से पूछा कि सच सच बताना, तुम गधे से क्या बातें कर रही थी, नहीं तो इसी तलवार से मैं तुम्हारी गर्दन काट दूंगा। तो राजकुमारी ने कहा कि हे महाराज, औरतों का भेद मत पूछिए। राजकुमार ने कहा कि मैं तुम्हारा पति हूँ, मुझे भेद लेने का पूरा अधिकार है। तब राजकुमारी ने कहा कि हे महाराज, पूर्व जन्म में मैं ईली थी और यह घुन था। तब हमने कार्तिक की महिमा को सुना तो मैंने घुन से कहा कि आजा घुन, हम दोनों कार्तिक स्नान करें ताकि अगला जन्म हमें मनुष्य का मिले। लेकिन इसने इनकार कर दिया। लेकिन मैंने कार्तिक स्नान पूरा किया। कार्तिक स्नान के फल से मुझे इस जन्म में मनुष्य का जन्म मिला और आज मैं आपकी रानी बनी और राजपाट का सुख भोग रही हूँ। मुझे इस जन्म में भी अपने पूर्व जन्म की सभी बातों का स्मरण रहा, लेकिन यह गधा भूल गया। मैं इस गधे को यही याद ला रही थी और कह रही थी कि अगर तू भी कार्तिक स्नान कर लेता तो तुझे भी मनुष्य का जन्म मिलता। जब राजकुमार ने कार्तिक मास की महिमा को सुना तो वह बोला कि कार्तिक स्नान का इतना सुंदर फल मिलता है, तो हे रानी, इस बार हम दोनों भी जोड़े से कार्तिक स्नान करेंगे और खूब दान पुण्य करेंगे। उसके बाद राजकुमार ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को कार्तिक मास का स्नान करना चाहिए और दान पुण्य करना चाहिए और व्रत रखना चाहिए। उसके बाद जब कार्तिक का महीना आया तो राजा रानी ने जोड़े से कार्तिक का स्नान और व्रत किया और खूब दान पुण्य किया, जिससे कार्तिक के राधा दामोदर भगवान ने उन्हें अन्न धन पुत्र पौत्र का सुख दिया। हे कार्तिक के राधा दामोदर भगवान जी, जैसा सुख आपने ईली को दिया, बाद में राजा रानी को दिया, वैसा कार्तिक मास में सुनी जाने वाली पीपल पथवारी की आज हम एक पौराणिक कथा सुनने जा रहे हैं। प्राचीन समय की बात है। एक गांव में एक budhiya माई अपने चार बेटा बहुओं के साथ रहती थी। budhiya माई के पास चार भैंसें थी। वह उन भैंसों का दूध दही बेचने का काम करती थी। कार्तिक का महीना आने वाला था। budhiya माई ने सोचा कि पता नहीं अगले साल जीऊं या मरूं, तो क्यों न मैं इस बार कार्तिक का स्नान और व्रत कर लूं। तब उसने अपनी चारों बहुओं को अपने पास बुलाया और कहा कि इस बार मैं कार्तिक स्नान हरिद्वार जाकर करूंगी। एक महीने तक मैं वहीं रहूंगी। तुम चारों एक एक भैंस की जिम्मेदारी ले लो, इसलिए तुम चारों एक एक भैंस ले लो।
और उसकी खूब सेवा पानी करना। भैंस का दूध निकाल करके उसका दही जमाना और उसका घी निकाल करके इकट्ठा करना। एक महीने के बाद आकर मैं देखूंगी कि सबसे ज़्यादा घी कौन जोड़ता है। बुढ़िया अपनी चारों बहुओं में से छोटी बहू को सबसे ज़्यादा पसंद करती थी। यह बात बड़ी तीन बहुओं को बहुत चुभती थी। बुढ़िया की चौथी बहू को घी निकालना नहीं आता था। तब तीनों बड़ी बहुओं ने सोचा कि छोटी को घी निकालना नहीं आता, न ही इसे दही बिलोना आता है। तब तीनों बहुओं ने सोचा कि यही समय है बुढ़िया को सही साबित करने का। छोटी बहू को न तो दही बिलोना आता है और न ही घी निकालना आता है, अतः हम तीनों इसे नहीं बताएंगे कि घी कैसे निकालते हैं। उसके बाद जब कार्तिक का महीना आया तो बुढ़िया माई अपनी चारों बहुओं को एक एक भैंस की जिम्मेदारी सौंप कर हरिद्वार कार्तिक स्नान करने के लिए चली गई। पीछे से चौथी बहू ने अपनी तीनों बड़ी जिठानियों से पूछा कि भाभी जी घी कैसे निकालते हैं, तो जिठानियों ने उसे नहीं बताया। जिठानियों ने कहा कि हमारे पास बताने का समय नहीं है। अब बेचारी छोटी बहू दूध का क्या करती, वह दूध दही को पीपल पथवारी में जाकर सींच आती। वह मन की बड़ी ही भोली भाली थी। इस तरह समय बीतने लगा। इधर तीनों जिठानियों ने भैंस का दूध निकाल करके दही जमाने लगी और बिलोना करके घी इकट्ठा करने लगी। महीना पूरा होते होते तीनों जिठानियों ने एक एक डिब्बा घी का भर लिया। छोटी बहू ने जरा सा भी घी नहीं निकाला। वह तो सारा दूध दही पीपल पथवारी में सींच आती थी। एक महीने के बाद बुढ़िया माई घर आई। तब छोटी बहू सोचने लगी कि सासू माँ मुझसे पूछेगी कि मैंने कितना घी इकट्ठा किया तो मैं क्या जवाब दूंगी। तो वह पीपल पथवारी माता के पास आकर बैठ गई। सुबह से दोपहर और दोपहर से शाम होने वाली थी। पीपल पथवारी माता ने सोचा कि यह बेचारी तो मन की बड़ी ही भोली भाली है, यह सारा दूध दही मुझे सींच कर के चली जाती थी। इसे कार्तिक मास में दूध दही सींचने का फल जरूर मिलना चाहिए। तभी पीपल पथवारी माता ने बुढ़िया की बहू के मन की बात को जान लिया। पीपल पथवारी माता बुढ़िया वेश में चौथी बहू के पास आई और बोली कि बेटी, तू यहाँ सुबह से भूखी प्यासी क्यों बैठी है?
शाम होने वाली है, तू अपने घर क्यों नहीं जाती? तब चौथी बहू ने वृद्ध महिला वेश में पीपल पथवारी माता को पूरी सच्चाई बता दी। तब वृद्ध महिला वेश में पीपल पथवारी माता बोली कि बेटी, तू यहाँ से चार कंकड़ अपने घर ले जा और उन्हें अलग अलग चार डिब्बों में रख देना, तेरे चारों डब्बे घी से भर जाएंगे। तब budhiya की चौथी बहू ने ऐसा ही किया। वह पीपल के पेड़ के पास से चार छोटे छोटे पत्थर लेकर आई और अपने घर में आकर चार डिब्बों में रख दिया। दूसरे दिन सुबह सासू माँ ने अपनी चारों बहुओं को बुलाया और कहा, लाओ तुम चारों ने अब तक कितना घी इकट्ठा किया, लाकर मुझे बताओ। तीनों जिठानियां अपना अपना घी का डिब्बा लेकर आ गई और मन ही मन खुश होने लगी कि अब इस छोटी बहू को सासू माँ डांटेगी, अब ये घी कहाँ से लाएगी। तभी चौथी बहू आई और अपने साथ चार घी के डिब्बे लेकर आई। चार घी के डिब्बे देखकर तीनों जिठानियों को बड़ा आश्चर्य हुआ कि इसने न तो कभी दही जमाया, नहीं कभी बिलोना करा, तो यह चार डिब्बे घी के कहाँ से लेकर आई। तीनों जिठानियां कहने लगी कि जरूर इसने अपने पति से बाजार से घी खरीद के मंगवाया होगा। तब तीनों जिठानियां अपनी सास से छोटी बहू की शिकायत करने लगी कि सासू माँ, हमने इस छोटी को कभी भी दही जमाते और बिलोना करते हुए नहीं देखा, तो फिर यह चार घी के डिब्बे कहाँ से लाई? यह जरूर अपने पति से कहकर इसने बाजार से घी मंगवाया होगा। इस पर चौथी बहू ने कहा कि हाँ भाभी जी, आप सच कहती हो, न तो मैंने दही जमाया और न ही बिलोना किया, क्योंकि न तो मुझे दही जमाना आता था और न ही बिलोकर के घी निकालना आता था। मैं तो पूरे कार्तिक मास में दूध और दही को पीपल पथवारी को सींच आती थी। पीपल पथवारी माता की कृपा से ही यह फल मुझे प्राप्त हुआ है। चौथी बहू की बात सुनकर सारी बहुओं ने कहा कि अगर पीपल पथवारी माता को सींचने से इतना अधिक पुण्य मिलता है तो अगले साल हम भी कार्तिक स्नान करेंगे और पीपल पथवारी माता को सींचेंगे। हे पीपल पथवारी माता, जैसे आपने पीपल पथवारी सींचने का फल छोटी बहू को दिया, वैसा सबको देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को।
कार्तिक मास में सुनी जाने वाली navgrahkikahani सुनते हैं। एक बार एक गांव में दो भाई बहन थे। दोनों का विवाह हो चुका था। तब एक बार भाई अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल जा रहा था।
जब वह जंगल के रास्ते से जा रहा था तो उसने देखा कि एक सर्प की पूंछ में आग लगी हुई है। भाई को सर्प के ऊपर दया आ गई तो, तो उसने मिट्टी उठाकर सर्प की पूंछ पर डाल दिया, जिससे आग बुझ गई। लेकिन वह सर्प क्रोधित हो गया। उसने कहा, अब मैं तुझे डसूंगा। भाई बोला, भलाई का तो जमाना ही नहीं, एक तो मैंने तुम्हारी जान बचाई और ऊपर से तुम मुझे ही डसना चाहते हो। सर्प ने कहा कि मेरी तो सौ वर्ष की उम्र पूरी हो गई थी, मैं तो सब मरना चाहता था, तूने मुझे बचा कर के ठीक नहीं किया, अब मैं तुझे डसूंगा। भाई बोला, मैं अपनी माँ का इकलौता पुत्र हूँ और अपनी बहन का इकलौता भाई हूँ। मैं अपनी बहन से मिलने उसके ससुराल जा रहा हूँ। जब मैं वापस लौटूं तो तुम मुझे डस लेना। सर्प ने कहा कि अगर तू इस रास्ते से आया ही नहीं तो सर्प ने कहा कि अगर तू वापस इस रास्ते से आया ही नहीं तो इसलिए मैं तो तुझे डसूंगा। भाई सर्प से अनुनय विनय करता रहा, लेकिन सर्प नहीं माना। तब भाई ने कहा कि तुम मेरे साथ मेरे इस थैले में बैठ कर के चलो। इससे सर्प राजी हो गया। उसके बाद सर्प भाई के थैले में कुंडली मार कर के बैठ गया। भाई ने थैले के ऊपर खूब सारे बेल पत्ते डाल कर के सर्प को ढक दिया। उसके बाद भाई बहन के घर पहुंचा। बहन उस समय नौ ग्रह की कहानी कह और सुन रही थी। बहन अपने भाई से बोली कि भाई तू भी बैठ जा, बाद में हम बातें करेंगे, पहले तू मेरी नवग्रह की कहानी सुन ले। इस तरह बहन ने एक लोटा जल लिया और एक कटोरी में थोड़े से चावल और चीनी लिए और वह नवग्रह की कहानी अपने भाई को सुनाने लगी। जीव की, जिनावर की, हाथी की, घोड़े की, भाई की, बहन की, घर के धनी की, धी के जमाई की, देवरानी की, जिठानी की, सास की, ससुर की, संग की, सहेलियों की, अड़ोसी पड़ोसी की, सबके नौ ग्रह शांत हो जाए। ग्रह चले आठ पग, बंदा चले चार पग, सांप बिच्छू भंवरे सब आग में जल जाएं। इस तरह बहन कहानी कहकर खड़ी हो गई। उसके बाद उसने उस जल से सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य दिया और चीनी और चावल चींटियों को खाने के लिए डाल दिया। फिर वह अपने भाई से मिली। बहन अपने भाई से बोली कि भाई तू इस थैले में मेरे लिए क्या लेकर आया है। बहन ने जबरदस्ती अपने भाई से थैला छीन लिया। थैला खोल करके देखा तो उसमें बेल पत्ते, केले, संतरे और अनार में बदल गए और सर्प हार में बदल गया। केले, संतरे और अनार तो बहन के बच्चों ने खा लिया और हार बहन ने पहन लिया। बहन अपने भाई से बोली कि भाई तू तो बहुत गरीब था, इतना महंगा हार तू कहाँ से लेकर आया। भाई ने कहा कि बहन मैं तो पहले भी गरीब था और अब भी गरीब हूँ। फिर उसने रास्ते में घटित घटना अपनी बहन को सुनाई और कहा कि बहन मैं तो अपनी मौत अपने साथ लेकर आया था, लेकिन तेरी नवग्रह की कहानी सुनने से यह सर्प हार में बदल गया है। यह तेरे भाग्य का है, इसलिए इस हार को तू ही रख ले।
बहन अपने भाई से बोली कि भाई, तेरे तो नौग्रह की दशा चल रही है, तू भाभी से कहना वह तुझे नौग्रह की कहानी सुनाया करे। इस तरह भाई अपनी बहन से मिलकर अपने घर लौट आया। आते ही वह अपनी पत्नी से बोला कि मेरे नौग्रह की दशा लग रही है, इसलिए तू मुझे कहानी कहा कर मैं सुनूंगा। उसी समय उसकी पत्नी एक लोटा जल लेकर आई और एक कटोरी में थोड़े से चावल और चीनी लेकर आई। पत्नी अपने पति को कहानी सुनाने लगी। जीव की, जिनावर की, हाथी की, घोड़े की, कुत्ते की, बिल्ली की, देवरानी की, जिठानी की, सासू की, ससुर की, घर के धनी की, बहन की, भाई की, सबके नौ ग्रह शांत हो जाए। ग्रह चले आठ पग, बंदा चले चार पग, सांप बिच्छू भंवरे सब आग में जल जाए। आज वार शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, आठों वार को नमस्कार। धरती माता को नमस्कार, नौ ग्रह को नमस्कार, गौ माता को नमस्कार। जैसे नौ ग्रह की दशा बहन ने भाई की उतारी वैसी सबकी उतर जाए। कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। मैंने अपने चैनल पर कार्तिक मास की व्रत कथाएं, पीपल पथवारी सींचने की, शालिग्राम भगवान की, नितनेम की, सीता माता के नितनेम की, राम लक्ष्मण की, पांच पांडव, छठी द्रौपदी की, नवग्रह की सभी कहानियां डाल रखी हैं। अगर आपकी कोई भी कहानी सुनने से छूट गई है तो आप मेरे चैनल पर इन व्रत कथाओं को जरूर सुनें। मैंने अलग से कार्तिक मास के अध्याय भी डाले हैं, साथ ही मैंने कार्तिक मास का एक अध्याय से लेकर पैंतीस अध्याय तक का संपूर्ण महात्म्य में भी डाला है। अगर आप इन व्रत कथाओं को सुनेंगे तो आपको कार्तिक मास का पूरा फल जरूर प्राप्त होगा।